हाय हेलो एवरीवन, इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे सेक्शन 14 ऑफ GST Act। इसके अंदर क्या है कि ना हमें क्या समझा रखा है, हमें ये बता रखा है कि अगर क्या अगर जैसे मान लो आपका रेट ऑफ रेट जो है टैक्स का वो चेंज हो जाता है, उस सिचुएशन के अंदर आपको किस रेट से टैक्स पे करना होगा, कब चेंज हो जाता है, यानी कि मान लो आपने जो आपने गुड्स की सप्लाई थी, ठीक है, वो आपने या तो उस रेट चेंज होने से पहले कर दी या रेट चेंज होने के बाद करी, ठीक है। अब इस सिचुएशन में या तो ये होगा आपने इनवॉइस भी पहले इशू किया होगा और पेमेंट भी पहले की होगी, या फिर इनवॉइस बाद में इशू किया होगा पेमेंट बाद में की होगी, या दोनों में से एक चीज़ पहले की होगी या एक चीज़ बाद में की होगी, इस तरीके की कोई सिचुएशन राइज हो रही होगी। तो इस सिचुएशन में टाइम ऑफ सप्लाई क्या होगा? तो देखो सिंपल सी चीज़ है। सबसे पहले इसने बता रखा है कि अगर जैसे मान लो पाँच तारीख को किसी चीज़ का रेट चेंज हो रहा है, पहले वो अठारह परसेंट से था, अब अट्ठाईस परसेंट उसके ऊपर जीएसटी लगेगा। आपने जो सप्लाई की थी वो कब कर दी? पाँच तारीख से पहले, मान लो तीन तारीख को सप्लाई कर दी। अब यहाँ पे क्या क्या सिचुएशन, तीन तरीके की सिचुएशन अराइज होगी, इस हिसाब से आप टाइम ऑफ सप्लाई निकाल पाएँगे। टाइम ऑफ सप्लाई का मतलब होता है कब आपको टैक्स पे करना है, यही टाइम ऑफ सप्लाई में हम बार बार समझ रहे हैं। तो सेक्शन ट्वेल्व थर्टीन भी हमने देखा, फोर्टीन भी इसी बारे में बात करता है। तो मान लो तीन तारीख को आपने सप्लाई कर दी थी, पाँच तारीख को रेट चेंज हो गया। अब यहाँ पे तीन तरीके की सिचुएशन अराइज होंगी कि अगर आपने सप्लाई कर दी, <clears throat> अगर आपने ये जो सप्लाई किया है इसका इनवॉइस और इसकी पेमेंट इस पाँच तारीख के बाद की, मान लो छः तारीख को या सात तारीख को जब भी की, ठीक है, तो अब, अब इस सिचुएशन के हम, के अंदर हम कैसे डिसाइड करेंगे कि हमारा टाइम ऑफ सप्लाई क्या होगा। तो अब हमें क्या देखना है कि जिस भी दिन आपने इनवॉइस इशू किया, मान लो छः तारीख को आपने इनवॉइस इशू किया और पेमेंट आपने की सात तारीख को, ठीक है, पाँच तारीख के बाद ही दोनों चीज़ें हो रही हैं, तो इन दोनों में से जो सी चीज़ पहले पड़ेगी वो आपका टाइम ऑफ सप्लाई हो जाएगा। तो डेट ऑफ इनवॉइस छः तारीख का था, ये पहले आपका हो गया, तो इसका मतलब आपका टाइम ऑफ सप्लाई छः तारीख हो गया। सिंपल सी सिचुएशन थी। एक सिचुएशन तो ये हो गई, तो पहली सिचुएशन आपको समझ आ गई। दूसरी सिचुएशन है कि आपने क्या किया कि ये जो इनवॉइस था ना, ये आपने चार तारीख को इशू किया और पेमेंट जो थी आपने सात तारीख को ही की, यानी कि जब रेट चेंज हो गया इसके बाद आपने पेमेंट की, और जो इनवॉइस था वो इससे पहले ही इशू हो गया था, और जो टाइम ऑफ सप्लाई था वो तो था ही पहले, मतलब जो इन वो क्या कहते हैं सप्लाई जो आपने कर दी थी वो आपने पहले ही कर दी थी, तीन तारीख को ही गुड्स या सर्विसेज जो भी थी आपने दे दी थी। तो इस सिचुएशन के अंदर जो इनवॉइस की डेट होगी, क्योंकि आपने पहले ही इनवॉइस इशू कर दिया था ना रेट चेंज होने से पहले ही, तो जो इनवॉइस का जो भी इनवॉइस जिस भी दिन आपने इशू किया इसको हम टाइम ऑफ सप्लाई मानेंगे। तो यहाँ पे सीधी सी बात हो गई। और यहीं पे अगर होता कि अगर पेमेंट आपने पहले रिसीव कर ली थी, मान लो चार तारीख को आपने पेमेंट रिसीव की होती है और छः तारीख को आप इनवॉइस इशू करते, तो रेट चेंज हुआ पाँच तारीख को, तो पाँच तारीख के बाद आपने क्या किया, इनवॉइस इशू किया और पेमेंट उससे पहले ही रिसीव कर ली, तो फिर यहाँ पे टाइम ऑफ सप्लाई क्या होगा, जिस दिन आपने पेमेंट रिसीव किया। तो तीनों सिचुएशन क्या हो गई, देखो पहले में हो गया कि भाई तीन तारीख को आपने सप्लाई कर दी थी, पाँच तारीख को रेट चेंज हुआ, इसके बाद आपने दोनों चीज़ें करी, इनवॉइस भी इसके बाद इशू किया, पेमेंट भी इसके बाद करी, तो इन दोनों में से जो सी डेट पहले पड़ रही है वो टाइम ऑफ सप्लाई हो गया। दूसरी सिचुएशन इसने बताई कि इनवॉइस आपने पाँच तारीख से पहले ही इशू कर दिया था, पेमेंट पाँच तारीख के बाद कर रहे हो, तो जो जिस दिन आपने इनवॉइस इशू किया वो टाइम ऑफ सप्लाई होगा। तीसरी सिचुएशन इसने बोली कि पेमेंट आपने पहले ही कर दी थी, इनवॉइस आप बाद में इशू कर रहे हो, तो जो टाइम ऑफ सप्लाई होगा वो क्या होगा, जिस दिन आपने पेमेंट की थी, ठीक है। तो जब आपका रेट चेंज हो गया सब इसका टैक्स का, उससे पहले आप सप्लाई कर चुके हैं तो ये तीन सिचुएशंस होंगी और इसके अंदर हम इस तरीके से डिसाइड करेंगे कि टाइम ऑफ़ सप्लाई क्या होगा। अभी हम क्वेश्चन करके भी देखेंगे, उससे भी समझ आ जाएगा। अब हम आते हैं दूसरी सिचुएशन के अंदर, जहाँ पे हमारे पास क्या है कि आपने जो सप्लाई की है ना, वो रेट चेंज होने के बाद की है। जो भी आपने गुड्स या सर्विसेज सप्लाई किए हैं, रेट को चेंज होने के बाद किया, यानी कि वो जो पाँच तारीख में आपको बता रहा था, उसके बाद आपने उसको किया है। भाई अगर पाँच तारीख को रेट चेंज हुआ है, अठारह से अट्ठाईस परसेंट हो गया, और आपने जो गुड्स या सर्विसेज है वो सात तारीख को सप्लाई किया है, इस सिचुएशन में क्या टाइम ऑफ़ सप्लाई होगा ये हमको देखना है। ठीक है, तो सबसे पहले बोल रहे हैं कि अगर आपने इनवॉइस जो है चेंज होने से पहले कर दिया था, मान लो चार तारीख को कर दिया था, लेकिन पेमेंट जो है वो छः तारीख को आई, यानी कि जिस दिन रेट चेंज हुआ है उस दिन के बाद आई, तो यहाँ पे हमारा टाइम ऑफ सप्लाई क्या होगा, डेट ऑफ पेमेंट होगी, यानी छः तारीख होगी। यहाँ पे सब कुछ उल्टा हो जाएगा, मतलब आपको ना इसके साथ रहना है, जिस जिस तरफ आपका टाइम ऑफ सप्लाई, सॉरी, जिस तरफ आप, आ, जिस तरफ आप सप्लाई कर रहे हो आपको उस तरफ रहना है। ठीक है, तो यहाँ पे छः तारीख जो है वो टाइम ऑफ सप्लाई हो जाएगी। इसी तरीके से आपने इनवॉइस और पेमेंट जो है दोनों ही इससे पहले हो गई थी, पाँच तारीख से पहले, यानी कि मान लो चार तारीख को इनवॉइस हुआ था और तीन तारीख को आपकी पेमेंट हो गई थी। तो इस सिचुएशन के अंदर हमको क्या देखना होगा, दोनों में से जोन सा पहले है, यहाँ पे तो फिर तीन तारीख पहले, तो तीन तारीख को टाइम ऑफ सप्लाई माना जाएगा। और अगर मान लो आपकी पेमेंट जो है इस जैसे तीन तारीख को आ गई, लेकिन आपने इनवॉइस जो है छः तारीख को इशू किया, तो फिर छः तारीख जो है वो आपका टाइम ऑफ सप्लाई हो जाएगा। यानी कि आपको दोनों में से अगर एक भी चीज़ एक्सचेंज जगह पे हो रही है, यानी कि एक चीज़ पहले हो रही है और एक चीज़ बाद में हो रही है, यानी कि एक एक चीज़ पाँच तारीख से पहले हो रही है, एक एक चीज़ पाँच तारीख के बाद हो रही है, ठीक है, तो जिस तरफ आपकी सप्लाई है ना, यानी मान लो सप्लाई आपकी इस तरफ थी जब हम ये ऊपर वाली सिचुएशन कर रहे थे, तो हम उसको पकड़ लेते थे, जैसे तीन तारीख वाले को हम कहते थे कि हाँ इस पर हम मान लेंगे कि टाइम ऑफ सप्लाई है। अब सात तारीख इस तरफ आ गई, तो जो चीज़ इस तरफ पड़ रही है, जैसे छः तारीख इस तरफ पड़ रही है, तो इस पर चाहे आपका इनवॉइस इशू हो रहा है या पेमेंट हो रही है, और एक चीज़ आपकी इस तरफ हो गई थी, इनवॉइस या पेमेंट दोनों में से एक इस तरफ इशू हो गई थी, तो जो सी चीज़ सात तारीख की तरफ पड़ रही है हम उसको हम टाइम ऑफ सप्लाई मान लेते हैं। अब अगर थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए तो कोई बात नहीं, बेसिक जो मैंने शुरू में समझाया वही चीज़ है कि आपको क्या करना है। अब देखो मैं इन शॉर्ट आपको बताता हूँ, क्वेश्चन कराऊंगा उससे आपको समझ आ जाएगा। एक बार इन शॉर्ट बताता हूँ फिर क्वेश्चन करते हैं, क्लियर हो जाएगा टॉपिक। अब अपने आप बताते जाओगे। जैसे मान लो पाँच तारीख को हमारा रेट चेंज हुआ, सप्लाई आपने एक तारीख को कर दी थी। अगर आपका इनवॉइस इशू हो रहा है इस डेट के बीच में और पेमेंट हो रही है इसके बाद, तो आपका टाइम ऑफ सप्लाई क्या होगा, जिस वक्त आपकी इनवॉइस इशू हो रहा है, ठीक है। अगर आपका इनवॉइस इनवॉइस इशू हो रहा है इस डेट के बीच में और आपकी पेमेंट हो रही है इस डेट के बाद, तो आपका टाइम ऑफ सप्लाई क्या होगा, जब आपकी इनवॉइस इशू हो रहा है, यानी कि आपको इस तरफ रहना है जिस तरफ टाइम ऑफ सप्लाई है। अगर दोनों में से एक चीज़ भी इधर उधर जा रही है तो, अगर दोनों ही चीज़ें मान लो इसके बाद हुई, पाँच तारीख के बाद हुई, मान लो कि आपका इनवॉइस भी इधर ही इशू हुआ और टाइम जो पेमेंट है वो भी इधर हुई, फिर आपको इन दोनों में से पहले देखना है कि कौन सा है। ये वाली सिचुएशन क्लियर, फर्स्ट सिचुएशन। दूसरी चीज़ हमारे पास क्या आती है कि आपका जो टाइम ऑफ जो आपने जो गुड्स या सर्विसेज सप्लाई किए थे वो आठ तारीख को किए थे, ठीक है। अब आपका इनवॉइस इशू हुआ इधर और पेमेंट हुई इधर, ठीक है, मतलब पाँच से आठ तारीख के बीच में, तो आपका टाइम ऑफ सप्लाई क्या माना जाएगा, जो पाँच से आठ तारीख के बीच की डेट है, आगे भी कभी हो रहा है, नौ दस जितनी भी डेट है उसके ऊपर आपका टाइम ऑफ सप्लाई मान जाएगा। अगर आपका पेमेंट हुई इस दिन, इनवॉइस इशू हुआ यहाँ पे कहीं पे पाँच से आठ तारीख के बीच में, तो फिर आपका टाइम ऑफ सप्लाई यही माना जाएगा, क्योंकि आपका जो सप्लाई है, जिस भी दिन आपने गुड्स सप्लाई किए थे या सर्विस सप्लाई की थी, वो इस तरफ है। अगर आपकी दोनों ही चीज़ें इधर हुई हैं कि आपने पेमेंट भी इधर ही की थी और आपका इनवॉइस भी इधर इशू हुआ था, यानी पाँच तारीख से पहले, तो दोनों में से जो सी चीज़ पहले पड़ेगी उसके ऊपर आपका टाइम ऑफ सप्लाई मान लिया जाएगा। अब क्लियर हो गया, I hope clear हो गया होगा। अगर वीडियो सही लग रही है तो प्लीज़ लाइक करते हुए चलिए। क्लासेस लेना चाहते हैं तो आप जो आपकी स्क्रीन के ऊपर नंबर शेयर हो रहा है उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अब देखो क्वेश्चन है कि date of actual provision of service एक चार को हो रही है, तो कुछ भी मान लो यहाँ पे 2022 मान लो, 23 मान लो, जिस भी ईयर में आप बैठे हुए हो, एक चार को आपने अपनी जो सर्विस है वो दी है। इनवॉइस का भी इशू हुआ बारह चार को, यानी कि इसके बाद हुआ है, और पेमेंट कब रिसीव हुई, एक छः को हुई। टाइम ऑफ सप्लाई बारह चार मान लिया जाएगा। क्यों मान लिया जाएगा? दोनों में से जो सी चीज़ पहले है, बारह चार या एक छः में से, ठीक है। इकतीस पाँच को आपने अपनी सर्विसेज दी, चौदह छः को आपका इनवॉइस इशू हुआ, पेमेंट कब रिसीव हुई, चौबीस छः को रिसीव हुई, तो यहाँ पे टाइम ऑफ सप्लाई क्या हो जाएगा, चौदह छः हो जाएगा। इसने ये एक एग्जाम्पल के तौर पर बता रखा है, तो आपका एप्लीकेबल रेट उस हिसाब से आ जाएगा। अब क्वेश्चन है, let say there was a decrease in the rate from 18% to 12%, एक छः दो हज़ार अठारह से चेंज हो रहा है, तो what is the tax rate applicable when service is provided and invoice is issued before change of rate? कि आप, आपने जब रेट चेंज हुआ ना उससे पहले ही दोनों चीज़ें कर दी थी आपने, इनवॉइस भी पहले इशू कर दिया था और पेमेंट भी आपको पहले ही मिल गई थी, बट पेमेंट रिसीव्ड आफ्टर नहीं, इनवॉइस इशूड बिफोर चेंज, आपका इनवॉइस जो है वो पहले हो गया था, सर्विसेज भी पहले हो गई थी, लेकिन इनवॉइस जो है, सॉरी पेमेंट जो है वो बाद में आ रही है। यानी कि देखो आपकी सप्लाई इस तरफ है, मान लो एक तारीख ये है, सप्लाई इस तरफ की आपने, आपको इनवॉइस भी आपने इस तरफ किया, लेकिन आपकी पेमेंट इस तरफ आ रही है, तो हम जिस तरफ सप्लाई रहती है उसी चीज़ को देखते हैं, तो यानी कि जो भी डेट हमारी इनवॉइस की होगी वो वाली डेट हमारी टाइम ऑफ सप्लाई मान लिया जाएगा। तो ये क्या बोल रहा है, the old rate अठारह percent shall be applicable to service as provided prior to एक छः दो हज़ार आठ। तो इसलिए जो चेंज रेट हुआ है उससे पहले वाला ही एप्लीकेबल हो जाएगा ना, ये वाला रेट एप्लीकेबल हो जाएगा, चेंज वाला नहीं आएगा बारह परसेंट वाला। क्यों? क्योंकि हमारा तो टाइम ऑफ सप्लाई से पहले वाला ही माना जाएगा, क्योंकि इनवॉइस इशू हो गया था जिस, जिस तरफ सप्लाई थी आपकी उसी तरफ। अब देखो दूसरा इसने क्वेश्चन दिया कि आपका रेट अठारह से बारह परसेंट हो गया और सप्लाई गुड्स जो है वो सप्लाई हो चुके हैं, what is the tax rate applicable when goods are supplied and invoice is issue after change rate की, यानी कि आप आपका मान लो इस डेट पे चेंज हुआ रेट ऑफ टैक्स, आपकी सप्लाई इस तरफ हुई और आपका इनवॉइस कब इशू हुआ, यहाँ कहीं बीच में इशू हुआ, इसके बाद इशू हुआ, लेकिन पेमेंट जो थी वो यहाँ पे आ गई, तो हमें किस तरफ रहना है, जिस तरफ सप्लाई हुई है, तो यानी कि इनवॉइस इधर इशू हुआ है, तो यानी कि ये रेट चेंज होने के बाद इशू हुआ है इनवॉइस, तो हम चेंज रेट के ऊपर अब इसके ऊपर टाइम ऑफ सप्लाई मानेंगे, तो इसलिए बारह परसेंट एप्लीकेबल हो जाएगा।
इसी तरीके से क्वेश्चन है यहाँ पे कि Varun limited provide business support service to Tina on tenth August for rupees fifty thousand पचास हज़ार रुपये की सर्विस दस अगस्त को देता है। The invoice for the same was issued on twenty August और उसका इनवॉइस कब इशू हुआ? बीस अगस्त को इशू हुआ। Receive the payment against the said invoice on पंद्रह अगस्त और इसकी पेमेंट कब आई? पंद्रह अगस्त को आई, जिसके लिए चेक उसको बारह अगस्त को मिला था। Entry of the receipt of payment was made in the books of account on पंद्रह August itself. However the amount was credited in the bank account on पच्चीस अगस्त। तो वो तो दोनों में से जो से पहला होता है उसको देखा जाता है, um, क्योंकि यहाँ सर्विसेज हो रही है ना, बिजनेस सपोर्ट सर्विसेज हो रही है। Determine the time of supply in given case. तो यहाँ पे हमें आ, वो बताना है कि कित, कितने टाइम के अंदर हम यहाँ पे वो मानेंगे कि टाइम ऑफ सप्लाई क्या है। तो अब देखो आ, हमने कौन सी सिचुएशन है यहाँ पे सर्विसेज सप्लाई हो रही है। सर्विसेज वाला आपको याद होगा सेक्शन थर्टीन के अंदर हमने पढ़ा था। हमें क्या करना होता है यहाँ पे, आ, या तो जिस दिन आपको इनवॉइस इशू है उसके विद इन थर्टी डेज, जो भी तीसवा दिन पड़ रहा है वो, या फिर जिस दिन आपको पेमेंट रिसीव हुई है वो, दोनों में से जो सी डेट पहले पड़ रही है उसको हम आ, वो मान लेते हैं, टाइम ऑफ सप्लाई मान लेते हैं। तो डेट ऑफ इनवॉइस कितना है, बीस आठ है, और पेमेंट कब रिसीव हो रही है, पंद्रह आठ को हो रही है। तो दोनों में से कौन सा पड़ रहा है? अब इससे भी आगे तीस दिन जाओगे तो, तो वैसे ही आगे आठवें महीने से आगे चला जाएगा ना, यही है ना, कितनी बीस, बीस अगस्त ही है ना, दस अगस्त, बीस अगस्त, हाँ ये देखो बीस अगस्त को इशू हुआ है, तो वो तो वैसे ही आगे चला जाएगा। तो हमारी ये जो डेट है वो पेमेंट की वो कब है, पंद्रह अगस्त की पड़ रही है, तो यानी कि पंद्रह अगस्त जो है वो आपका क्या हो जाएगा, टाइम ऑफ सप्लाई हो जाएगा। ये इस वाले टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन नहीं था जो हमने ये चेंज रेट से किया था, ये तो पिछले सेक्शन थर्टीन के हिसाब से था। तो यहाँ पे हमारा ये टॉपिक खत्म होता है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम वैल्यू ऑफ सप्लाई के ऊपर काम करेंगे, section two sub section three thirty one जिसके अंदर कंसिडरेशन की डेफिनेशन दे रखी है और क्या वैल्यू होती है सप्लाई की, जो सेक्शन फिफ्टीन के अंदर हमें समझा रखी है उसको देखेंगे। तो I hope यहाँ पे आपको ये टॉपिक समझ आया हो कि किस तरीके से अगर रेट चेंज हो जाता है टैक्स का आपकी सप्लाई के बाद, या आपने सप्लाई उसके बाद किया, इनवॉइस पहले इशू हो गया, पेमेंट पहले हो गई, या दोनों चीज़ें बाद में हुई, दोनों चीज़ें पहले हुई, तो इस सिचुएशन के अंदर क्या हमारा रेट ऑफ टैक्स रहता है। ठीक है, तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much for watching this video.